Hello and welcome viewers अगर हमारी skin पर निखार होता है तो हमारी skin अपने आप ही स्वस्थ लगने लगती है जब skin पर निखार की बात आती है तो चाहे आप कितने ही cosmetics का उपयोग क्यो ना कड़ ले सालों से चले आ रहे प्राक्रतिक उपायों की बात ही कुछ और होती है क्योंकि इनमें कुछ इस तरह की चीजे होती है जो हमारी स्किन के लोग को प्रभावित करती है और साथ ही अंधरूनी रूप से हमारी स्किन को हेल्दी बनाने में सक्षम है आज के इस वीडियो में हैले लाए हैं किछ смपल होममेट ःस पैक फीस पैक फोर ग्लोइग स्किन ये होममेट फ्रीस पैक बनाना बेहत असाल है इसके साथ ही हमने शेर किये हैं कुछ सिमपल तरफ फोरं ग्लोइग speak तो सबसे पहला है पपीते का face pack आप यूज करें for glowing skin इसके लिए आपको बस चाहिए आधा चम्मत चंदन पाउडर आधा कटोरी पपीता और थोड़ा सा गुलाब जल इस्तिमार करने का तरीका है कि सबसे पहले आप पपीते को मसल ले और उसमें आधा स्पून चंदन पाउडर को मिला ले फिर उसमें आवश्यक्ता अनुसार गुलाब जल मिला ले और एक अच्छा सा mix तयार कर ले इस मिश्रन को अपने चेहरे पर 15-20 मिनिट्स तक लगा कर छोड़ दीजे फेस पैक के सूप जाने पर अपने चेहरे को गुन-गुने पानी से धोने इस फेस पैक को हफते में 2-3 बार तक लगाया जा सकता है तो ये फायदिमन कैसे है आपके लिए ये तो हम सब जानते हैं कि पपीते हमारे स्वास्त और स्किन दोनों के लिए बेहत फायदिमत होता है ये विटमिन A में समर्द होने की वज़े से हमारी डामेज्ड स्किन के लिए काफी उपयोगी होता है साथ ही इस फेस पैक में मौझूद चंदन स्किन को ठंड़क प्रदान करता है और ग्लूइंग बनाने में सहायता करता है यही नहीं ये फेस पैक हमारी स्किन को मॉस्टराइज करने के साथ-साथ जाईयों को हलका करता है साथ ही skin tan को भी कम करने में सायता करता है इस face pack में anti-aging good होते हैं अगर आप चाहें तो पपीते की जगे आप पपीते की छिलके का भी यूज़ कर सकते हैं skin की रंगत को निखारने के लिए इसके लावा आप आलू का face pack इस्तिमाल कर सकते हैं for blowing skill आपको इसके लिए चाहिए दो चम्मच नीबू का juice आदा चम्मच शहद और दो चम्मच आलू का juice इस्तिमाल करने का तरीका है कि आप सबसे पहले एक बावल में आलू और नीबू का रस मिला ले फिर उसमें शहद मिक्स कर ले इस मिक्स को face पर 15 मिनिट तक लगा कर छोड़ दे फिर ठंडे पानी से अपना मूँ धो ले इसे आप हफते में दो बार तक लगा सकते हैं तो ये फाइदे मन्द कैसे है आलू का इस्तिमाल skin के लिए काफी लापकारी हो सकता है दरसल आलू में vitamin C और starch होता है जो skin को potion प्रदान करता है साथ ही ये skin से अशुद्धियों को निकालने में भी मदद करता है वही इसमें मौजूद alkaline cool skin में चमक लाने में काफी फाइद मन्द है विशेशक्यों का तो मानना है कि आलू में पाई जाने वाले enzyme दाख धब्बों को हलका करने में मदद कार होते है दही face pack लगाए इसके लिए आपको चाहिए एक चमच नीबु करस लगबग एक चमच शहद और दो से तीर चमच दही साथ में एक कटोरी इस्तिमाल करने का तरीका है कि आप एक कटोरी ले ले और उसमें इस सभी चीज़े अच्छे से मिक्स करके पेस्ट तयार कर ले इस पेस्ट को आप face पर 10 से 15 मिनिट तक लगा कर छोड़ दे फिर ठंडे पानी से अपने मूँ को थो लीजे तो ये फाइदे मन कैसे है दही स्किन को हेल्दी बनाने के लिए काफी जाना जाता है क्योंकि इसमें L-sistine peptide नामक amino acid मौजूद होता है जो तवचा की रंगत को निखारने में सहयता करता है साथ ही ये स्किन की लोज बढ़ाता है और स्किन को मॉस्टराइज करता है इसके regular इस्तमाल से आपकी स्किन हेल्दी बनेगी साथ ही glowing भी हो जाएगी गुलाब face pack का इस्तमाल करें इसके लिए आपको चाहिए बस दो चीज़ें एक चमश शहद और एक कटोरी गुलाब की पंखुरियां यानि की rose petals face pack बनाने का तरीका है कि सबसे पहले आप गुलाब की पंखुरियों को अच्छे से piece लीजे उन्हें अच्छे से crush कर लीजे फिर उसमें शहद मिला ले इस paste को आपको चेहरे पर लगाए रखना है for 10 to 15 minutes इसको अच्छे से सूख ले दीजे फिर अपने चेहरे को चंडे पानी से धो लीजे आपके चेहरे पर निखार आ जाएगा तो ये फाइदे मंद कैसे है गुलाब की पंखुरियों में skin complexion को निखारने और जुरियों से बचाओ करने वाले गुण होते है साथ ही इसमें antimicrobial गतिविदी भी होती है इसके इस्तमाल से तवचा से भीनी-भीनी सुकन दाएगी और आपको बहुत fresh महसूस होगा साथ में इसमें शेहर भी मिलाया जाता है जो skin को moisturize कर देता है और relaxed कर देता है इस face pack की use से आपको wrinkles से बचाओ मिलेगा साथ ही आपकी skin young और fresh लगेगी शेहर तवचा समदी समस्याओ से बचाओ करने में बेहत उपयोगी है जो इस face pack में मौझूद होता है तो ये तो हुए कुछ simple face packs जो आप अपने face पर लगा सकते हैं for healthy and glowing skin glowing skin के लिए आप कुछ simple tips देख लेते हैं स्वस्थ और growing skin की जहां बात आती है तो सबसे पहला नियम है कि खूब पानी पिए कर से कम cosmetics products का इस्तिमाल करें स्वस्थ आहार लें और जादा से जादा पानी पिए स्वस्थ और growing skin के लिए omega 3 fatty acid योगत खात पदार्तों का सेवन करें जो हमारी skin के लिए ही नहीं बलकी हमारे पेट के लिए भी काफी उपयोगी होते हैं healthy skin के लिए vitamin A और C आविशक होता है ऐसे में अपने खाने में आप broccoli, sprouts, हरी पत्तेदार सबजियां, साथ में फल और अंडे शामल करें Friends, आज की इस वीडियो में बस इतना ही आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो सहायक और जानकारी पून लगा है तो कृपया इस वीडियो को अपने friends और family के साथ भी शेर करें शायद किसी की मदद हो जाए Thank you for watching this video, meet you next time Until then, stay happy and healthy